आज हम बात करने वाले हैं कि किसी भी दवाई का साल्ट नेम और ब्रांड नेम क्या होता है। आपका सारा कंफ्यूजन इस वीडियो के अंदर दूर हो जाएगा। सबसे पहले हम साल्ट नेम के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये नीचे की तरफ आपको दो मेडिसिन या दो दवाई दिखाई दे रही है। दोनों अलग अलग कंपनी द्वारा बनाई गई है। इन दोनों मेडिसिन के ऊपर साल्ट नेम भी लिखा हुआ है और ब्रांड नेम भी लिखा हुआ है। पहली मेडिसिन के ऊपर आप देख सकते हैं पैरासीटामोल साल्ट नेम लिखा है। दूसरी मेडिसिन के ऊपर भी पैरासीटामोल साल्ट नेम लिखा है। साल्ट भी कई प्रकार के होते हैं और अलग अलग साल्ट का अलग अलग यूज होता है, जैसे कि paracetamol salt, diclofenac salt, ibuprofen salt, omeprazole salt. और अगर आपको सभी साल्ट का यूज पता है तो आप आसानी से किसी भी दवा का यूज बता सकते हैं। साल्ट को जेनरिक नेम या मेडिसिन भी बोल सकते हैं। साल्ट मेडिसिन का एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है। अब हम ब्रांड नेम के बारे में बात कर लेते हैं। तो ब्रांड नेम किसी भी मेडिसिन का अलग अलग हो सकता है। जैसे कि आपको ये दो मेडिसिन स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रही है। इन दोनों मेडिसिन का जो यूज है वो एक जैसा है और दोनों के अंदर जो साल्ट है वो भी एक जैसा है। अगर साल्ट एक जैसा है तो समझ जाइए कि दोनों मेडिसिन का यूज एक जैसा है। अब आप देख सकते हैं कि दोनों मेडिसिन का जो ब्रांड नेम है वो अलग अलग है। दोनों मेडिसिन को अलग अलग कंपनी ने बनाया है, इसलिए दोनों कंपनी ने इनका नाम अलग अलग रखा है। लेकिन जो मेडिकल स्टूडेंट होते हैं उनके लिए ब्रांड नेम कोई वैल्यू नहीं रखता है। ब्रांड नेम होता है वो अलग अलग क्यों रखा जाता है। अब आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर ये दो मेडिसिन है और दोनों के ऊपर जो साल्ट है वो एक जैसा है। इसका मतलब क्या हुआ कि इन दोनों मेडिसिन का जो यूज है वो एक जैसा है। अब कंपनी चाहती है कि ये मेरी मेडिसिन मेरे ब्रांड नेम से सेल हो और ये कंपनी जितना ज़्यादा इसका प्रचार करेगी तो ये ब्रांड नेम उतना ज़्यादा फेमस होगा। हर कंपनी चाहती है कि डॉक्टर और लोगों के बीच मेरे कंपनी का जो ये प्रोडक्ट है इसका ब्रांड नेम लोगों के ज़ुबान पर रहना चाहिए, ताकि लोगों की ज़ुबान पर इस मेडिसिन का ब्रांड नेम रहेगा तो ये मेडिसिन ज़्यादा चर्चा में रहेगी और इस कंपनी की मेडिसिन ज़्यादा सेल हो पाएगी। तो मेडिकल स्टूडेंट को ब्रांड नेम से कोई लेना देना नहीं होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से ब्रांड नेम और साल्ट नेम के बारे में थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन मिला होगा। वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करना।